हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज सोशल मीडिया पर एक खबर काफ़ी छाई हुई है, जो कि है भारतीय सलामी बल्लेबाज shikhar dhawan की। दोस्तों, भारतीय सलामी बल्लेबाज shikhar dhawan का पत्नी ayesha mukherjee के साथ तलाक हो गया है। इसकी जानकारी खुद ayesha mukherjee ने एक भावुक पोस्ट लिखते हुए दी है। बता दूं कि 2012 में धवन और आयशा शादी के बंधन में बंधे थे और 2014 में इन दोनों के घर पर बेटे का जन्म हुआ था, जिसका नाम जोरावर रखा गया था। शादी नौ शादी के 9 साल बाद लिए गए इस फैसले से दोनों के फैंस को बड़ा धक्का लगा है। आयशा ने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट पर लिखा, एक बार तलाक हो चुका है, लग रहा था कि दूसरी बार काफ़ी कुछ दाव पर था, मुझे काफ़ी कुछ साबित करना था, इसलिए जब मेरी दूसरी शादी टूटी तो यह काफ़ी डरावना था। मैंने सोचा था कि तलाक गंदा शब्द है, लेकिन फिर मेरा दो बार तलाक हो गया। मज़ेदार बात है कि शब्दों के कितने ताकतवर मतलब और संबंध हो सकते हैं। मैंने तलाकशुदा के तौर पर खुद से यह महसूस किया है। पहली बार जब मेरा तलाक हुआ तब मैं काफ़ी ज़्यादा डरी हुई थी। मुझे लगा जैसे मैं नाकाम हो गई हूँ और मैं उस समय काफ़ी गलत कर रही थी। दोस्तों, आयशा अपनी पोस्ट में आगे लिखती हैं कि मुझे लगा जैसे मैंने सबको नीचा दिखाया है और स्वार्थी जैसा भी लगा और अपने माँ-बाप को मायूस कर रही हूँ। मुझे लगा कि मैं अपने बच्चों को नीचा दिखा रही हूँ और कुछ हद तक मुझे लगा कि मैंने भगवान की भी बेइज्जती की है। तलाक काफ़ी गंदा शब्द था। दोस्तों, आप लोगों को इन दोनों जोड़ी के बारे में क्या कहना है, जो भी आप लोगों की राय है आप लोग हमें कमेंट सेशन में लिख के बताएं। दोस्तों दोस्तों ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट के लिए यदि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह इसे शेयर करें। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।